राम नरेश त्रिपाठी अपनी Pathik कविता में आगे क्या कहते हैं, दूसरा पद देखते हैं। रत्नाकर गर्जन करता है, क्योंकि अभी उन्होंने कहा कि मेरे सामने है वो समुद्र है। रत्नाकर गर्जन करता, रत्नाकर उस समुद्र का ही पर्यायवाची है कि समुद्र है वो मेरे सामने जोर जोर से गर्जनाएँ कर रहा है। मलय नील बहता, मलय नील मलय से आने वाली हिमालय जो पर्वत है, जो मलयगिरी पर्वत है, वहाँ से अनिल वायु जो बहकर आ रही है वो सुगंधित वायु है। तो कवि कहते हैं कि मेरे सामने है वो लहरों से गर्जना करता हुआ ऐसा समुद्र है और साथ में मलयगिरी पर्वत की सुगंधित वायु बह रही है। हरदम यह हौसला हृदय में प्रिय, प्रिय सबसे कह रहे हैं वो जो भी श्रोता हैं हमारे और जो पाठक हैं उनसे कह रहे हैं कि हे प्रियजनों, ये जो समुद्र है वो और जो मलयगिरी की सुगंधित वायु है ये हरदम मेरे मन में, हर समय मेरे मन में एक हौसला भरते हैं कि मैं आगे बढ़ूं या मेरे अंदर एक उत्साह को भर रहे हैं कि इस विशाल विस्तृत महिमामय रत्नाकर के घर के, विस्तृत बहुत दूर तक जो फैला हुआ है, विस्तृत दूर तक जो फैला हुआ है, ऐसे महिमा से पूर्ण, महिमा पूर्ण इस रत्नाकर समुद्र के घर में, कि ऐसा घर, ये समुद्र है एक घर के जैसा है कि जो विशाल है, दूर तक फैला हुआ है, ऐसे महिमा पूर्ण इस समुद्र रूपी घर के कोने कोने में लहरों पर बैठ फिरूं जी भर के, कि मेरा मन करे तब तक मैं इस समुद्र रूपी घर के कोने कोने में मैं लहरों पर बैठ करके जा सकूँ, ऐसा मेरा मन कर रहा है।